ये तो आप जानते ही हैं कि पराग अगरवाल ट्विटर के सीओ बन चुके हैं और तब के बाद से लगाता टरन भी होने लगें पर सोचने वाली बात ये है कि पराग अगरवाल का श्रिया घुशाल से आखर क्या कनेक्शन है और जब से दोनों के ट्विट वारल हुए हैं भई हर को यही जानना चाहता है कि दोनों में आखर कनेक्शन क्या है तो जनाब थोड़ा सा पेशन्स तो आपको रखना पड़ेगा आपको ये भी बताएंगे कि आखर पराग अगरवाल है कौन और उनका श्रिया घुशाल के साथ कनेक्शन क्या है वैसे पराग अगरवाल इंडियन सिटिजन है जिन्होंने IIT पॉंबे से इंजिनियरिंग की है पराग अगरवाल के CEO बनने के बाद श्रिया घुशाल की तरफ से उन्हें सोशल मीडिया पर बताईया दी गए लेकिन ट्विटर यूजर्स ने पराग अगरवाल का पॉलिवट सिंगर श्रिया घुशाल के साथ अलग ही कनेक्शन धून निकाला और फिर पराग और श्रिया घुशाल के कनेक्शन के 11 साल पुराने ट्विट को भी खंगाल निकाला अब जरा इन ट्विट्स पर नज़र डालिए पराग अगरवाल के CEO बनने के बाद दोनों के पुराने ट्विट्स तेजी से वारल हो गए वेल श्रिया घुशाल और पराग अगरवाल काफी अच्छे और पुराने दोस्त हैं श्रिया घुशाल की तरफ से साल 2010 में एक ट्विट किया गया था उन्होंने लिखा था मुझे मेरे 55 का दोस्त मिला है जो खाने का बेहर शौकीन है साथ ही ट्रेवलिंग का भी शौक रखता है उन्होंने आगे लिखा पराग एक स्टैनफॉर्ट स्कॉलर है उन्हें पराग को फॉलो करने की अपील की थी और आपको पता दें कि वाक्या पराग के बर्दे के एक दिन पहले का था जिसमें श्रिया घुशाल पराग को बधायां देने की बात कर रही थी पराग की तरफ से भी श्रिया घुशाल के साथ फोटो शेर की गई पराग ने लिखा श्रिया आप काफी इंफ्लूएंशिल परसनालिटी है कई सारे ट्विटर मेसेज़ आ रही है ट्विटर के सी यू बनने के बार श्रिया घुशाल ने ट्वीट करके पराग को कॉंग्रेचुलेशन भी विश्किया श्रिया ने लिखा पराग अगरवाल 2011 से ट्विटर में काम कर रहे है पराग अगरवाल उस समय से कमपनी से जुड़े हैं जब किवल 1000 से भी कम इंप्लॉईस थे उन्होंने 2017 में कमपनी की चीफ टेकनोलजी ओफिसर का पद संभाला अब पराग अगरवाल ट्विटर के नए सीय होंगे पराग ने IIT बॉंबे से पढ़ाई की है और स्टैन्फोर्ड युनिवर्सिटी से कमप्यूटर साइंस में डॉक्टरेट की दिग्री ली है पिल देखाना आपने कैसे यूजर्स ने पराग और श्रिया गुशाल के बीच में खुद से ही कनेक्शन निकाल लिया और ये कनेक्शन सही भी साबित हुआ और ये कनेक्शन सही भी साबित हुआ